वियजिता मिष्चा, बिहाद विधांसवा चनाव में इस बार 1-7 दो युवा निता एक मन्चपर नजर आएंगे जी हाँ हम बात कर रहे हैं तेजुस्वी यादो और कनिया कुमार की दोनों युवा हैं और दोनों को वियजिता मन्चपर नजर आएंगए और ये बात साफ हुई है जब RJD और बामदलों की बुद्वार को मिटिंग हुई मिटिंग में दोनों ने सहमती जताई है कि RJD कॉंग्रेस और बामदल इस बार बिहार विधान सबाद चुनाओं में एक साथ चुनावी मैदान में कदम रखेंगे और इस मिटिंग के बाद ये साफ हुगया है कि जब मंच पर चुनावी प्रचार होगा तो तेजस्वी यादो और कनहिया कुमार एक साथ चुनावी मैदान मूतरेंगे और एक दुसरी का सपूर्ट करते नजर आएंगे आप बतादे कि बिहार विधान साथ चुनाव में दोनों नेता युवा हैं और दोनों से बिहार को काफी उमीदे हैं जहां तेजस्वी यादो को बिहार में एक आप्शन की तरफ देखा जा रहा है यानि भविष्य में तेजस्वी यादो सीम नतिश कुमार की जगह ले सकते हैं वहीं कनहिया कुमार पर भी लोगों को काफी भरोसा है वो भी युवा हैं और उनसे भी बिहार को काफी उमीदे हैं आप बता दें कि कुछ दिन पहले जब कनहिया कुमार ने जनगानमन यात्रा की शुरुआती थी तो लोगों के दिलों में अपनी एक अलग चाप छोड़ी थी खासकर मुस्लिम समुदारी के लोगों ने कनहिया को बहुत प्यार दिया था और उसी के कुछ दिन बाद 23 फरवरी से तेज़स्वी यातों ने भी बिहार की यात्रा शुरू कर दी थी यानि कही न कहीं दोनों एक दूसरे के साथ चलते नज़र आए थे दोनों एक दूसरे को कमपटिशन भी देते नज़र आए थे लेकिन एक चीज गौर करने वाली थी दोनों नेताओं ने कभी एक दूसरे के खिलाफ बयान बाजी नहीं थी जनगनमना यात्रा के दोरान कनिया कुमार केंडर सरकार के खिलाफ हमला बोलते नज़र आएं वही तेजस्वे यादो बिहार की यात्रा के दोरान स्रियम नितश कुमार और बिहार सरकार के खिलाफ हमला बोलते नज़र आएं लेकिन दोनों ने कभी एक दूसरे पर कटाक्ष नहीं किया, दोनों बिहार को नई रफतार देने के लिए काम करते नजर आए हैं, लेकिन अब जो खबरी सामने आ रहे हैं, दोनों को बिहार से काफी उमीदे हैं, बिहार को इन दोनों निताओं से काफी उमीदे हैं, ये दोन वसंतना ही विहार चार्खिन की तमाम खबरों के लिए देखते रहें अजय भारत